हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल Neelamfoodmasti में। दोस्तों, आज हम बनाने वाले हैं gobhi ke danthal। डंठल हम फेंक देते हैं, उनका कोई भी यूज़ नहीं करते हैं, लेकिन आज हम आपको ऐसी रेसिपी बताएंगे जो खाने में बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट होगी। तो हमने क्या किया, जो डंठल होंगे गोभी के उनको निकाल लिया था और छोटे-छोटे टुकड़ों में कर लिया था और इसे हमने तीन से चार मिनट अच्छे से बॉईल कर लिया था। बॉईल इतना करना है कि जो हमारे डंठल हैं वो अच्छे से सॉफ्ट हो जाएं। तो उबालते हुए दोस्तों हमने नहीं दिखाया था और ना ही काटते हुए आपको दिखाया है। इतना करना तो बहुत ही आसान है, बस काटना है छोटे-छोटे टुकड़ों में और इसको तीन से चार मिनट उबाल लेना है। तो उबाल कर हमने इनको ठंडा भी कर लिया था। आप देख सकते हैं कितना अच्छा हमारा उबल चुका है डंठल। अब हमें क्या करना है, तो अब हम इसे मसाले तैयार करेंगे। लेकिन मसाले तैयार करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और जो बेल आइकन होती है उसको भी प्रेस कर लीजिएगा, जिससे कि अगले वीडियो का नोटिफिकेशन मिले आपको सबसे पहले। तो चलिए मसाले तैयार कर लेते हैं। तो मसालों के लिए हमने सूखी मिर्च ली है, तीन से चार लहसुन की कलियां और थोड़ा सा हमने ज़ीरा भी लिया है और थोड़ा सा हम एक चम्मच लेंगे साबुत धनिया। तो हमने साबुत धनिया भी ले लिया है। तो देखिए चार चीज़ें हमने ली हैं, लहसुन, सूखी मिर्च, जीरा और साबुत धनिया। कढ़ाई को हम गैस पर रख लेंगे। इसमें डालेंगे एक बड़ा चम्मच सरसों का तेल। तो आप सरसों का तेल का ही इस्तेमाल करिएगा, क्योंकि ये सब्जी सरसों के तेल में ही बहुत टेस्टी बनती है। तेल गरम हो जाए तब हम इसमें डाल देंगे धनिया के दाने। हमने एक चम्मच धनिया के दाने लिए हैं और ज़ीरा भी डाल देंगे एक चम्मच। और इसमें डालेंगे हम लहसुन, जो हमने लहसुन लिया था उनको भी हमने छीलकर टुकड़ों में करके इसे डाल दिया और इसको हमें चला देना अच्छे से हमारे सारे मसाले भुन जा भुन जाने चाहिए। फ्रेंड्स, ये रेसिपी बहुत ही मज़ेदार बनती है और हमने सूखी मिर्च को भी डाल दिया है टुकड़ों में कर कर। जब हमारे मिर्च अच्छी तरीके से भुन जाएं तब इसमें जो हमने बॉईल करके जो हमने डंठल रखे हैं वो भी इसमें हम ऐड कर देंगे और अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे और इसे हमें अच्छे से चलाते हुए गैस की फ्लेम लो रख लेंगे और इसे अच्छी तरीके से चलाते हुए इसे हमें एकदम भून लेना है। और ध्यान इतना रखना है कि गैस की फ्लेम हमें लो ही रखने हैं। दोस्तों, ये सब्जी बहुत ही मज़ेदार लगती है और खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी होती है और हेल्दी भी होती है। तो इसलिए आप जब भी गोभी लाएं और डंठल बिल्कुल भी ना फेंकें, क्योंकि ये रेसिपी बहुत ही टेस्टी लगती है। तो देखिए हमने मिक्स कर लिए हैं सारी चीज़ें। अब इसमें ऐड करेंगे स्वाद के अनुसार नमक। तो नमक हमें थोड़ा ही इस्तेमाल करना है, तो स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे और इसमें डालेंगे हम लाल मिर्ची पाउडर। हमने सूखी मिर्च का भी इस्तेमाल किया है और हम पिसी हुई मिर्च का भी इस्तेमाल करेंगे। तो आधी चम्मच हम लाल मिर्ची पाउडर डाल देंगे और अच्छी तरीके से इसे भून लेंगे। भूनने में भूनने में कम से कम तीन से चार मिनट लग जाएगा।
तो इसे चलाते हुए तीन से चार मिनट तक हमें भून लेना है। फ्रेंड्स, आज की सब्ज़ी बहुत ही कमाल की है। आप जब भी गोभी लाएं तो डंठल की सब्ज़ी ज़रूर बनाएं। खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है, रोटी के साथ और पराठों के साथ बहुत ज़्यादा ये टेस्टी लगती है। बिल्कुल भुंजिया टाइप में आपको इसे बनाना है। तो देखिए सारी सब्ज़ी अच्छी से हमने मिक्स कर ली है और हमारी सब्ज़ी भी बनकर रेडी हो चुकी है। अब हम गैस की फ्लेम बंद कर देंगे और इसे हम नीचे उतार लेंगे फ्रेंड्स। तो देखिए सब्ज़ी बनकर तैयार है और इसे हम नीचे उतार लेते हैं और सर्व करके आपको दिखाते हैं। तो ये देखिए एकदम टेस्टी गर्मा गर्म डंठल की सब्ज़ी बनकर तैयार है। खाने में लाजवाब और मज़ेदार और टेस्टी और सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आएगी दोस्तों। ये सब्ज़ी आप ज़रूर बनाइएगा और बनाकर खाइएगा, क्योंकि खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है और हेल्दी भी होती है। और आप इस सब्ज़ी को ज़रूर बनाइए और खाइए। तो फ्रेंड्स, आज का वीडियो आपको कैसा लगा? अगर अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और एक प्यारा सा कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा और हमें, हमें सपोर्ट ज़रूर करिएगा। सपोर्ट करने के, के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। तो ये देखिए कितनी टेस्टी सब्ज़ी। तो मिलते हैं अगले वीडियो में अगली रेसिपी के साथ। तब तक के लिए दोस्तों इस रस, रेसिपी को बनाइए और खाइए और इन्जॉय करिए। तो फ्रेंड्स मिलेंगे हम अगली रेसिपी में, अगली रेस, अगले वीडियो में अगली रेसिपी के साथ। तब तक के लिए इस रेसिपी को बनाइए, खाइए। Thank you दोस्तों।